हाय गाइस, वापस आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Realme Buds Air 2। तो पहले तो हम इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या-क्या मिलता है, उसके बाद इसको टेस्ट करेंगे और उसके बाद इस, बात करेंगे कि ये किसको खरीदना चाहिए, ये किसके लिए बनाया गया है। तो चलिए पहले खोल के देखते हैं। तो ये है जो आपको बॉक्स के अंदर मिलेगा, आपको एक यूज़र मैनुअल मिलेगा, आपको दो एक्स्ट्रा सेट ईयरबड्स मिलेंगे, स्मॉल और लार्ज, मीडियम ऑलरेडी ईयरफोन के अंदर है। अ, आपको एक येलो कलर का रियलमी का ही अ, छोटा टाइप सी चार्जिंग केबल मिलेगा और ईयरफोन इसके अंदर होगा। तो ये है ईयरफोन, तो ये है ईयरफोन का केस, चार्जिंग केस। तो अब इन्होंने डिज़ाइन थोड़ा सा अलग कर दिया है, पहले वाला जो था वो ऐसे था, अब ये है नया वाला। तो डिज़ाइन बहुत ही डिफरेंट है और प्रीमियम हो गया है। ये ग्लॉसी फिनिश के साथ है। आ, सामने आपको रियलमी ब्रांडिंग दिखाई देगा और एक एलईडी लाइट, जब मैं इसको खोलूँगा तो आपको दिखेगा। तो ये एलईडी लाइट यहाँ पे है। आ, अब अगर आपको इसको कनेक्ट करना हो किसी डिवाइस के साथ तो इसके अंदर गूगल पेयरिंग भी है। तो अगर मैं इसको पेयरिंग मोड में डालूँ, जो कि ये है पेयरिंग बटन, अगर मैं इसको तीन सेकंड दबाए रखूँ तो ये पेयरिंग मोड में जाएगा। और अगर आपके पास कोई एंड्रॉयड डिवाइस आसपास है तो ऑटोमेटिकली आपके एंड्रॉयड डिवाइस पे ये पेयरिंग के लिए आ जाएगा और आप उसको सीधा कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसको बाहर निकालता हूँ। यहाँ पे इसका चार्जिंग पोर्ट, तो टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिलेगा आपको और बस इतना ही। तो बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है। बटन इन्होंने इस बार आगे की जगह साइड में कर दिया है और क्योंकि इसका ग्लॉसी फिनिश है, इसमें कुछ डिज़ाइन में आई मीन बटन वगैरह आपको कुछ दिखाई भी नहीं देगा खास। सो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। चार्जिंग कनेक्टर्स अंदर है वहाँ पे इधर। और अब ईयरफोन को देखते हैं तो ईयरफोन में चार्जिंग कनेक्टर्स यहाँ पे है जो अंदर जाता है। सेकेंडरी माइक यहाँ पे है, थोड़ा फोकस करता हूँ तो सेकेंडरी सॉरी प्राइमरी माइक यहाँ पे है, तो ये आपकी आवाज़ को सुनता है। सेकेंडरी माइक यहाँ है जो बैकग्राउंड साउंड को सुनता है। आ, अब ऊपर ये और ये है टच सेंसिटिव एरिया, तो ये थोड़ा सा इन्होंने अलग किया जो मुझे अच्छा नहीं लगा। नॉर्मली टच सेंसिटिव एरिया सम इधर होता है बीच में, यहाँ ऊपर और यहाँ पे है। तो अगर आप इसको पहन रहे हैं तो आपको ऊपर से ऐसे टैप करना पड़ेगा, आप यहाँ से टैप करने पे कुछ नहीं होगा। आ, अब यहाँ इसका सेंसर है जो डिटेक्ट करता है कि आप इसको पहन रहे हैं, आपने निकाल दिया। तो जैसे आप गाने सुन रहे हैं और किसी ने आपसे बात किया, आप ईयरफोन को बाहर निकालिए और ये अपने आप ही गाने को पॉज कर देगा। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो उसको भी पॉज कर देगा। और जब आप वापस पहनोगे तो ये अपने आप ऑन, गाना अपने आप ऑन हो जाएगा या वीडियो अपने आप वापस चलने लग जाएगा।
दूसरी चीज़, इसका जो ईयरबड का जहाँ पे ये ईयर टिप कनेक्ट होता है वो अब ओवल है, राउंड नहीं, तो उस वजह से ये घूमता नहीं है कान के अंदर और इसकी फिटिंग ज़्यादा अच्छी है। सो वो चीज़ मुझे इसका बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे इसका वेंटिलेशन के लिए दूसरा पोर्ट यहाँ पे है, आवाज़ बाहर निकलने के लिए। तो अब इसे ऐप के साथ टेस्ट करके देखते हैं। पहले तो देखते हैं कि ये आपको क्या सर्विस देता है। तो बेसिकली आपको ए सी सी सर्विस इसमें मिलेगा, तो आपको हाई डेफिनेशन कोडेक्स का सपोर्ट मिलता है। अब ऐप ऐसा दिखता है, तो आपको इसमें लेफ़्ट राइट ईयरबड और चार्जिंग केस का भी बैटरी लाइफ दिखता है। नॉइज़ कैंसिलिंग में आपके पास तीन ऑप्शन है, Noise Cancellation, नॉर्मल जहाँ पे Noise Cancellation ऑफ है, और फिर Transparency जहाँ पे आपका सेकेंडरी माइक ऑन होता है और आपको बाहर की आवाज़ सुनाई देगी। साउंड इफेक्ट्स में आपके पास बेस, डायनामिक और ब्राइट ऑप्शन है। अगर आपको बेस ज़्यादा चाहिए तो आप बेस चूज़ कीजिए, डायनामिक में आपको वोकल्स पे ज़्यादा फोकस होगा और ब्राइट में थोड़ा ट्रेबल पे ज़्यादा फोकस होगा। उसके बाद है आपके पास voice enhancer, sorry volume enhancer. तो इसको अगर आप ऑन करोगे तो आपका वॉल्यूम जो है वो बहुत बढ़ जाता है। तो ऑलरेडी ये बहुत ही लाउड ईयरफोन है, इसको ऑन करने के बाद ये और भी ज़्यादा लाउड हो जाता है। अब गेमिंग मोड अगर आप ये ऑन कर देते तो गेमिंग में लेटेंसी कम होगा। दूसरा इन ईयर डिटेक्शन, अगर आप ये ऑन रखते हो तो ये जो सेंसर है इसके अंदर कान से निकालने पे जो डिटेक्ट करता है वो ऑन ऑफ यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद है ऑटो आंसर, तो अगर आपको कॉल आता है तो आप डब्बे में से ईयरफोन को निकालिए, कान में डालिए और ये अपने आप कॉल को आंसर कर देगा। तो आपको फ़ोन पे या कहीं पे भी आंसर दबाने की ज़रूरत नहीं है। फिर आता है बटन सेटिंग, तो आपके पास डबल टैप, ट्रिपल टैप और टच एंड होल्ड के ऑप्शन है दोनों ईयरफोन्स के लिए सेपरेटली। तो आप बेसिकली छः डिफरेंट सेटिंग्स कर सकते हैं और एक ऑप्शन है जहाँ पे आ, मैं चूज़ कर सकता हूँ दोनों के लिए कंबाइंड ऑप्शन, वो भी है। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो ऑल इन ऑल बजट में आपको बहुत सारे एडवांस फीचर इस ईयरफोन के अंदर देखने को मिलेगा। ओके, तो आपने वीडियो देख लिया। अब बात करते हैं कि ईयरफोन एक्चुअली किसके लिए बनाया गया है। सो, अगर आप इसके प्रीवियस वर्जन को देखें तो ये था एयर, तो ये एयरपॉड, एप्पल एयरपॉड्स की तरह इसका डिज़ाइन था, सब कुछ ईयरफोन भी वैसे ही था एयरपॉड्स की तरह, तो सब डिज़ाइन भी वैसे ही था। पर अब जो नया वाला आया है ये इन्होंने थोड़ा प्रीमियम कर दिया है, इनका एक प्रो वर्जन भी है। तो ये प्रो वर्जन अगर आप इसके केस को देखें तो pro version exactly pro version की तरह है, बस यहाँ पे वो सिल्वर मेटल वाला जो पार्ट है वो मिसिंग है, बाकी सब सेम है। तो इन्होंने वो premium design, premium quality pro से लेके और उसके सारे फीचर्स लेके सस्ते दाम में आपको दे दिया है। तो इसमें आपको साउंड क्वालिटी अच्छी मिलेगी, तो इसमें बेस भी अच्छा है, वोकल्स भी अच्छा है, आप कोई भी किस्म के गाने सुनना चाहें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ, पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पर अगर आप ज़्यादा बेस पसंद करते हैं, अगर आप बेस हेड है और आपको वो लो एंड बेस चाहिए तो आपको Realme Buds Q2 में वो ज़्यादा मिलेगा। तो इसमें बेस अच्छा है, पर आपको इससे भी अच्छा बेस चाहिए तो आपको Q2 देखना पड़ेगा कि मेरा फेवरेट तो Q2 है क्योंकि इसके अंदर बेस बहुत है और मैं बेस हेड हूँ। सो साउंड क्वालिटी बढ़िया है। माइक साउंड क्वालिटी अगर हवा चल रही है तो हवा का थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आता है, और अगर आप उसको हेलमेट में यूज़ करें तो हेलमेट में एको क्रिएट होता है। वो दो प्रॉब्लम के अलावा मेरे को इतना कोई प्रॉब्लम नहीं लगा। एक कॉमन प्रॉब्लम जो मुझे ज़्यादातर ऐसे नॉइज़ कैंसिलिंग ईयरफोन में मिलता है वो है कि नॉइज़ कैंसिलिंग माइक जो है बैकग्राउंड साउंड को कैंसिल करते समय आपकी आवाज़ को भी थोड़ा सा रोबोटिक बना देता है, क्योंकि वो बैकग्राउंड का वो जो नेचुरल साउंड है वो चले जाता है। सिर्फ आपकी आवाज़ जब सुनाई दे रही है तो थोड़ा अजीब लगता है कभी-कभी, उसकी आदत डालनी पड़ती है। पर उस फीचर को आप ऑफ़ नहीं कर सकते। तो अगर आप कॉल कर रहे हैं तो आप नॉइज़ कैंसिलिंग बंद करना चाहते हैं तो वो आप नहीं कर सकते, वो एक ऑलवेज़ ऑन फीचर है। अब बैटरी लाइफ इसकी एवरेज से थोड़ा ऊपर है। नॉर्मली ऐसे ईयरफोन्स की battery life three and half hours to four hours होता है। इसमें आपको चार घंटे मिलेगा एक्टिव नॉइज़ कैंसिलिंग ऑन रख के, और पाँच घंटे मिलेगा active active noise cancellation off रख के, तो वो डिसेंट अमाउंट है। पर वहीं पे अगर आप Q2 की बात करें जो इससे हज़ार रुपये सस्ता है, ये आपको एक्टिव Noise Cancellation ऑन रख के आपको ये पाँच घंटे देगा और ऑफ रख के ये आपको सात घंटे का बैटरी लाइफ देगा। तो इससे दो घंटे ज़्यादा बैटरी लाइफ इसका है। और पर अगर आप इन दोनों में देखना चाहें, कंपैरिजन वीडियो में अलग बनाऊंगा, पर कम माइक साउंड क्वालिटी एयर का ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ये स्टेम में है जो आपके मुंह के ज़्यादा पास है, ये इधर है जो मुंह से थोड़ा दूर है। सो इसमें बैकग्राउंड नॉइज़ काफ़ी काफ़ी आता है, इसमें कम आता है। तो अगर आपका प्रेफरेंस कॉलिंग है तो आपको Realme Buds Air 2 देखना चाहिए, और अगर आपका प्रेफरेंस बेस है, बेस हेड ईयरफोन है और बैटरी लाइफ और ज़्यादा चाहिए आपको, तो आपको Realme Buds Q की तरफ देखना चाहिए। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Bye bye.